किसान भाइयों, बोदी जिसको लोबिया के नाम से भी जानते हैं या कुछ लोग उसको बोरा के नाम से भी जानते हैं, ये जो है बहुउपयोगी फसल है। बोदी का सिर्फ जो है फली को सब्जी के रूप में ही नहीं प्रयोग करते हैं, इसका सूखा हुआ जो अनाज है उसको जो है दाल के रूप में प्रयोग करते हैं और इसके फसल को जो है हरा चारा के रूप में भी प्रयोग करते हैं किसान भाइयों। तो बोदी का जो है लगाने का जो समय है, बोदी को मुख्य रूप से पूरे वर्ष में दो सीजन में लगाया जाता है, एक ग्रीष्मकालीन और दूसरा जो है आपको रेनी सीजन जो वर्षाकालीन। ग्रीष्मकालीन में अगर किसान भाई बोदी की खेती करते हैं तो उसका लगाने का समय जो है फरवरी से मार्च महीना है और अगर जो है खरीफ के मौसम में या रेनी बरसात के मौसम वर्षा ऋतु में अगर लगाते हैं किसान भाई तो जून से लेकर जुलाई के महीना में किसानों को जो है इसका बीज बुआई करना चाहिए। बोदी जो है की खेती अगर किसान भाई करते हैं तो इसके लिए जो जलवायु है, इसके लिए जो तापमान है वो करीबन 24 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। और अगर खेत की तैयारी की अगर बात करते हैं तो किसान भाई सबसे पहले जो है पहली जुताई जो है मिट्टी पलटने वाली हल से करें, जिसको डिस्क प्लाऊ कहते हैं उससे करें। उसके बाद दो से तीन बार जो है हैरो से अब जो है या देसी हल जो है उससे जो है खेत की जुताई करें और हर जुताई के बाद जो है मिट्टी को समतल करें। उसके उपरांत जो है छोटी छोटी क्यारियाँ बनाएं और जो है रिज फॉरो करके मतलब उठी हुई क्यारी बना के उसमें जो है बीज की रोपाई किसान भाइयों को करना है। वैसे जो है बोदी का फसल में जो है उर्वरक की अगर रासायनिक उर्वरक की अगर हम बात करते हैं तो नत्रजन करीबन 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, फास्फोरस जो है 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर और पोटास जो है करीबन 50 किलो किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से किसान भाइयों को लगाना चाहिए। बोदी जो है दलहनी फसल है, इसमें जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन करने की क्षमता होती है, इसलिए इसमें नत्रजन की आवश्यकता कम पड़ती है। तो किसान भाई जो है नत्रजन का जो है नत्रजन का जो है 20 किलोग्राम जो नत्रजन है उसकी आधी मात्रा और फास्फोरस और पोटास की पूरी मात्रा को जो है बेसल डोज के रूप में जो है खेत में छिड़काव कर देना चाहिए और उसके बाद जुताई करके रीज बना के किसान भाइयों को उसमें बुआई करना चाहिए।
बिल्कुल, एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा कि चूँकि झारखंड के परिप्रेक्ष्य में अगर बात करें तो बोदी के लिए कौन-कौन सा किस्म बेहतर होगा, और चूँकि यहाँ पर पानी की समस्या होती है तो सिंचाई के लिए हमारे किसान भाई क्या करें?
किसान भाइयों, बोदी को दो श्रेणी में बांटा गया है, एक है झाड़ीदार और एक है लत्तीदार। झाड़ीदार में जो है पौधा जो है 50-60 सेंटीमीटर जो है ऊंचा होता है, झाड़ी की तरह रहता है, पौधा रहता है। और जो लत्तीदार जो फसल होता है उसमें लत्तर आता है, वो करीबन जो है डेढ़ से दो मीटर जो है ऊंचा होता है। और बरसात के मौसम में जो है ज़्यादातर खासकर झारखंड की अगर बात करें तो लत्तीदार जो है बोदी की खेती किसान भाइयों करना चाहते हैं। वैसे जो है आप झाड़ीदार और लत्तीदार दोनों की खेती आप इस मौसम में कर सकते हैं, लेकिन जब भी इस मौसम में अगर खरीफ के मौसम में कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि जो है क्यारी बना के, ऊंची हुई क्यारी बना के उसमें बीज का बुआई करें।
उससे जो है किसान भाइयों को फ़ायदा होगा। बरसात के मौसम में नीचे का ज़मीन काफ़ी जो है नमी भरा रहता है। अगर पौधा नीचे में फैलेगा तो उसका फली जो है पानी नमी के कांटेक्ट में आएगा तो वहाँ जो है फलन होगा और सड़न हो जाएगा और आपको फसल को नुकसान हो जाएगा। तो उसको सहारा देना निश्चित रूप से ज़रूरी है। तो आप जो स्पेसिंग जो लगाते हैं, जैसे कि जब लगाते हैं तो ये पौधा से पौधा का दूरी जो है पंद्रह से बीस सेंटीमीटर रखते हैं और लाइन से लाइन का दूरी अगर खरीफ के मौसम में लगा रहे हैं तो करीबन जो है पचास से साठ सेंटीमीटर रखते हैं और अगर गर्मा के मौसम में लगा रहे हैं तो यही दूरी जो है पंक्ति से पंक्ति जो है चालीस से पैंतालीस सेंटीमीटर होगा और पौध से पौध का दूरी जो है वो पंद्रह, दस से पंद्रह सेंटीमीटर होगा। तो किसान भाई जब भी खरीफ के मौसम में लगा रहे हैं तो उसको सहारा देना निश्चित रूप से ज़रूरी है ताकि आपका फसल का नुकसान नहीं हो और गुणवत्तापूर्ण फसल आपको प्राप्त हो। बोदी में जो खासकर जो है लाही जो है माहू कीट जिसको कहते हैं उसका प्रकोप काफ़ी आता है। इसका जो है ये पत्ती का जो है रस या तना से रस को चूसता है और शराब निकालता है, जिससे वहाँ का भाग जो है काला हो जाता है। तो उसके लिए किसान भाई जो है पहला तो उपाय है कि जो है आप पानी से, सिर्फ पानी से एक बार अगर आप अच्छी तरह से छिड़काव कर देते हैं तो उससे भी निकल जाता है। अगर उससे नहीं होता है तो एक दवा है नुभान। नुभान को जो है एक एम एल दवा को एक लीटर पानी में घोल बनाकर उसका छिड़काव जो है एक से दो बार दस से पंद्रह दिन के अंतराल में अगर किसान भाई करते हैं तो लाही कीट या माहू कीट जिसको कहते हैं उससे किसान भाइयों को फ़ायदा मिल सकता है।